हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agrarian BHU यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि बहुत से स्टूडेंट की डिमांड थी कि सर RHEO यानी कि रूरल हॉर्टिकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर का जो एग्ज़ाम है उसका सिलेबस क्या है, कौन-कौन स्टूडेंट उसके लिए एलिजिबल रहने वाले हैं, क्या फाइनल ईयर की स्टूडेंट इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल रहेंगे और एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, यानी कि एग्ज़ाम में क्या-क्या पूछा जाता है, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आते हैं, क्या नेगेटिव मार्किंग होती है, तो इन सभी सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहें। अगर आप अभी तक Agrarian BHU चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस चैनल पर Agriculture जॉब्स और Agriculture का अपडेट समय-समय पर दिया जाता है। आगे हम बात करें, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट है P E B dot M P dot G O V dot in, जिसको हम पी ई बी या फिर व्यापम के नाम से जानते हैं। यहाँ पर एक एग्जाम शेड्यूल है 2021 का। यहाँ पे जैसा कि कुछ स्टूडेंट ने अगर नहीं देखा होगा तो यहाँ पर ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी का एक कैलेंडर जारी किया गया है, यानी कि एक टेंटेटिव कैलेंडर है 2021 का। यहाँ पर ये रिक्रूटमेंट टेस्ट है और ये फरवरी 2022 में होने की इनकी संभावित तारीख है। इन्होंने अभी टेंटेटिव यानी संभावित यहाँ पर दी है, तो इसके बारे में हमने जान लिया था। और यहाँ पर बोला था कि जितनी भी ये तारीख यहाँ पर जो कैलेंडर में इन्होंने जारी की है एक टेंटेटिव है, संभावित है, मतलब कि परिस्थिति के हिसाब से ये चेंज हो सकती है। फिलहाल आप इसको संभावित तारीख मानें, ठीक है। आगे अगर हम बात करें तो जो हमारा रूरल हॉर्टिकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर यानी कि ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी जिसको हम बोलते हैं, इसका क्या है एग्जाम में जो एलिजिबिलिटी की बात करें, योग्यता की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर क्या है Agriculture ग्रेजुएट यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। अब Agriculture ग्रेजुएट में कौन-कौन, मेनली अगर हम बात करें मुख्यतः, और यहाँ पर जो है हमारे बीएससी Agriculture वाले स्टूडेंट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, और बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले स्टूडेंट तो यहाँ पर एलिजिबल हैं, ठीक है। ये जो वीडियो है ये 2016 का जो एग्ज़ाम हुआ था और 2013 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके बेसिस पे हमने यहाँ पर इस वीडियो को आपके सामने लाए हैं, इस वीडियो को हमने बनाया है। तो अगर यहाँ पर बात हो कि सर मैं फाइनल ईयर में हूँ, मेरा अभी बीएससी Agriculture या बीएससी हॉर्टिकल्चर कंप्लीट नहीं हुआ है, तो क्या मैं सर इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हूँ? तो इस चीज़ की जानकारी हम आपको क्लियर इसलिए नहीं बोल सकते हैं क्योंकि अधिकतर जो एग्ज़ाम होते हैं, जो भी Agriculture के एग्ज़ाम होते हैं, चाहे वो टेम्पररी जॉब की बात में करें या फिर परमानेंट जॉब की बात करें, तो वहाँ पर जो आपका डिग्री होना चाहिए वो जो जिस तारीख में आपका नोटिफिकेशन आया है या नोटिफिकेशन की लास्ट डेट है उस तारीख तक आपका जो क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट मांगा जाता है। तो फाइनल ईयर की स्टूडेंट जहाँ तक है एग्ज़ाम में एलिजिबल नहीं होते हैं। तो बीएससी Agriculture की अगर स्टूडेंट के पास डिग्री कंप्लीट है या बीएससी हॉर्टिकल्चर की कंप्लीट है तो वो योग्य है, एलिजिबल है। इसके ऊपर अगर किसी के पास एमएससी Agriculture, एमएससी हॉर्टिकल्चर है तो वो आगे उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा, लेकिन बेसिक क्वालिफिकेशन यहाँ पर बीएससी Agriculture मांगा जाता है।
आगे अगर हम इसके हम एग्जाम पैटर्न की बात करें, यानी कि जो परीक्षा का जो सिस्टम होता है, परीक्षा का जो पैटर्न है वो किस तरीके से होता है, तो देखो अगर हम 2016, क्योंकि लेटेस्ट जो RHEO का जो एग्ज़ाम हुआ था वो 2016 में हुआ था, तो उसके अकॉर्डिंग अगर यहाँ पर हम एग्ज़ाम की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है टोटल 200 मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है और टोटल 200 क्वेश्चन यानी 200 आपके प्रश्न रहने वाले हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन जो है आपका, एक प्रश्न जो है वो आपका एक नंबर का रहने वाला है। इसमें किसी भी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी अगर क्वेश्चन गलत होंगे तो आपका नंबर नहीं कटने वाला है। ये हम बात कर रहे हैं 2016 के पैटर्न के हिसाब से। ठीक है, तो इसको हम डिटेल में जाने, फिर हम अगर आगे 2013 के बारे में भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है 100 क्वेश्चन, यानी कि 100 क्वेश्चन आपके Agriculture यानी Agriculture से पूछे जाएंगे या फिर हॉर्टिकल्चर से रहेंगे। अगर मुख्यतः अगर हम बात करें तो RHEO है तो मुख्यतः यहाँ पर हॉर्टिकल्चर के 100 प्रश्न रहने वाले हैं, यानी कि 90 क्वेश्चन आपके हॉर्टिकल्चर के रहेंगे और लगभग 10 क्वेश्चन आपके जनरल Agriculture के रहेंगे। ये 2016 का जो RHEO का पेपर हुआ था उसके पैटर्न पे हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। ठीक है, हॉर्टिकल्चर का पेपर है तो मुख्यतः यहाँ पर हॉर्टिकल्चर यानी उद्यान शास्त्री पूछा जाएगा। फिर इसके बाद जो आपका सी सेट है, यानी कि आपका जो मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, हिंदी, ये सब जो हैं इसको हम सी सी सेट के नाम से जानते हैं, इसके आपके 100 क्वेश्चन आने वाले हैं। ठीक है, तो टोटल यहाँ पर आपके 200 क्वेश्चन हो गए जो कि 200 नंबर के हो गए। जाना था एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का यहाँ पर रहने वाला है, जो कि हम 2016 के हिसाब से यहाँ पर बात कर रहे थे। अगर 2013 में की बात करें, 2013 में भी RHEO का पेपर हुआ था जिसमें केवल 200 क्वेश्चन पूछे गए थे, 200 नंबर के थे और इसमें 200 क्वेश्चन आपके हॉर्टिकल्चर से ही पूछे गए थे। सी सेट का कोई वहाँ पर रोल नहीं था। तो अब हम यहाँ पर क्लियर नहीं कह सकते कि जो 2022 में आपका एग्जाम होने वाला है उसमें आपका सी सेट आएगा कि नहीं आएगा या 200 क्वेश्चन हॉर्टिकल्चर के आएंगे। लेकिन अगर हम यहाँ पे कंफर्म बात की बात करें, कंफर्म उसकी बात करें, कंफर्मेशन की, तो 2016 का जो लेटेस्ट एग्जाम था, क्योंकि RHEO का जो लेटेस्ट एग्जाम है वो जो 2016 में हुआ था, तो उसके अकॉर्डिंग सी सेट पूछा गया था। तो इस एग्जाम में भी संभावित संभावना है कि 2016 के बाद जो आप एग्जाम 2022 में संभावित है उसमें आपका सौ सौ नंबर का हॉर्टिकल्चर आएगा, कुछ जनरल Agriculture का पार्ट आएगा और कुछ सी सेट आएगा। आगे हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी जानेंगे। देखो अब अगर हम यहाँ पे बात करें सी सेट की, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करते चलें, साथ ही इस वीडियो को शेयर करते चलें। अगर हम यहाँ पे बात करें किसकी, सी सेट की, ठीक है, तो सी सेट में क्या है, सी सेट में आपका सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य ज्ञान यानी कि सामान्य विज्ञान की यहाँ पर बात कर रहे हैं, और सामान्य सामान्य ज्ञान यानी कि सॉरी इसमें एम पी जी के और इंडिया के जी के की बात कर रहे हैं सामान्य ज्ञान में, ठीक है। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की इसमें यहाँ पर बात होगी विज्ञान में, जबकि सामान्य ज्ञान में इंडिया का जो जीके है, एमपी का जो जीके है, वर्ल्ड का जो करंट अफेयर है, उसके यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। फिर बात करें सा, सामान्य अंक गणित की बात करें तो ये आपका गणित हो गया यानी मैथ्स हो गया, तार्किक शक्ति यानी यहाँ पर रीजनिंग हो गई। इनका जो वेटेज होता है वो पंद्रह से सोलह नंबर एक सब्जेक्ट से होता है, यानी कि इस सामान्य हिंदी से पंद्रह से सोलह क्वेश्चन आने वाले हैं, अंग्रेजी से 15 से 16 क्वेश्चन आने वाले हैं, एमपी जी के इंडिया के जीके के 15 से 16 क्वेश्चन आने वाले हैं। 20 का 20 क्वेश्चन यानी कि आपका जो गणित का वेटेज है यहाँ पर बढ़ जाता है, लगभग 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, रीजनिंग के भी लगभग 18 क्वेश्चन के आसपास रहते हैं, कहीं कहीं 15 भी पूछता है एग्जाम में। और सामान्य विज्ञान यानी कि यहाँ पर बायोलॉजी और केमिस्ट्री के बारे में यहाँ पर पूछेगा, जनरल फिजिक्स भी यहाँ पर पूछता है, तो यहाँ पे भी लगभग 15 क्वेश्चन पूछने वाले हैं। तो यानी कि इस इस हिसाब से 14-15 क्वेश्चन आपके रहेंगे। मैथ्स का थोड़ा वेटेज यहाँ पर ज़्यादा रहता है, तो यहाँ पर ये कुल मिला के आपका 100 क्वेश्चन और 100 मार्क्स का यहाँ पर हो जाता है। इसको हम बोलते हैं सी सेट। ठीक है, अगर आगे हम बात करें, ये तो आपका सी सेट हो गया। अगर हम हॉर्टिकल्चर या Agriculture की बात करें तो मेनली यहाँ पर रूरल हॉर्टिकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर है, क्योंकि क्योंकि ये हॉर्टिकल्चर यानी उद्यान शास्त्र की ही ये पोस्ट है, तो यहाँ पर हॉर्टिकल्चर यानी सामान्य उद्यानिकी का यहाँ पर क्वेश्चन ज़्यादा आने वाले हैं। कुछ क्वेश्चन यहाँ पर आपके जनरल Agriculture के भी रहेंगे, जो कि 8 से 10 क्वेश्चन या 12 क्वेश्चन तक यहाँ पर रहने वाले हैं। अब अगर हम यहाँ पे आगे बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 2016 का एक अपडेटेड नोटिफिकेशन था, पीडीएफ था उस टाइम का। तो आपको एक ऑफिशियल जानकारी देने के लिए मैंने इस वीडियो में इसको ऐड किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है स्नातक, यहाँ पर देख सकते हैं समूह 2 स्नातक स्तर का ये नोटिफिकेशन है, जिसमें उपसमूह 1 कृषि, कृषि यानी हम सब लोग Agriculture वाले, यहाँ पर पद का संपर्क, पदनाम वगैरह दे रखा है। यहाँ पर कुल प्रश्न पत्र कितने रहने वाले हैं और कुल अंक कितने हैं और प्रश्न प्रश्न पत्र का क्या क्या विवरण है, यहाँ पर हम एक डिटेल में जानने वाले थे, क्योंकि ये ऑफिशियल तो नहीं है, लेकिन ये 2016 का ऑफिशियल है, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कृषि में स्नातक का मतलब है ग्रेजुएशन, यानी कि यहाँ पर बीएससी Agriculture और बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले स्टूडेंट आवेदन कर सकते हैं, वो यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है, जब ये नोटिफिकेशन आएगा उस तारीख तक, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इनकी डिटेल के बारे में बात करें तो सहायक कृषि विकास अधिकारी, कृषि विकास अधिकारी, ग्रामीण विस्तार अधिकारी, सहायक उद्यान विस्तार अधिकारी, सहायक भू संरक्षण अधिकारी, भू संरक्षण सर्वे अधिकारी, प्रसिद्ध विस्तार अधिकारी या फिर वरिष्ठ उत्पादन सहायक या फिर उत्पादन सहायक मंडी निरीक्षक या फिर मंडी सचिव एवं अन्य समकक्ष संवर्ग, यानी कि ये जो है अलग अलग पोस्टों की बात कर रहा है। यहाँ पर ये अलग अलग ये पोस्ट हैं, अलग अलग पद हैं, अलग अलग ये एग्जाम है। तो यहाँ पर एक आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा सहायक उद्यान विस्तार अधिकारी, ठीक है, या फिर हम इसको रूरल हॉर्टिकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर के नाम से भी हम इसको जान सकते हैं। तो यहाँ पर हॉर्टिकल्चर है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल अंक यहाँ पर 200 हैं, प्रश्न पत्रों की संख्या यहाँ पर 200 है, दो है। कैसे? एक प्रश्न पत्र आपका हो गया सी सेट का और एक प्रश्न पत्र हो गया आपका संबंधित विषय का। ये 2016 का नोटिफिकेशन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य गणित और सामान्य तार्किक योग्यता यानी रीजनिंग और सामान्य विज्ञान और सामान्य कंप्यूटर ज्ञान भी यहाँ पर दे रखा है उस टाइम का। लेकिन 2016 में कंप्यूटर से क्वेश्चन नहीं आए थे, इसलिए मैंने स्लाइड में कंप्यूटर को ऐड नहीं किया था। यहाँ पर 100 अंक हैं और दूसरा संबंधित विषय यानी हॉर्टिकल्चर का एग्जाम है तो यहाँ पर हॉर्टिकल्चर से प्लस Agriculture से यहाँ पर 100 अंक का एग्जाम में पूछने वाला है। तो टोटल आपके 200 क्वेश्चन हो गए, ठीक है। बाकी अगर हम बात करें पीजी लेवल पे, पीजी लेवल यानी कि S S A D O का जो पेपर होता है उसके अगर हम यहाँ पर बात करें, ये भी 2016 का ही एक नोटिफिकेशन है जिसको हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। ये है स्नातकोत्तर स्तर का, यानी कि ये post graduation MSc AG level का एग्जाम है। यहाँ पर सहायक संचालक की आप बात कर सकते हैं, ठीक है, वरिष्ठ कृषि विस्तार अधिकारी के हम इस पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर भी सेम पैटर्न है, सी सेट है सौ नंबर का और संबंधित जो विषय रहेगा वो भी आपका सौ नंबर का रहेगा। टोटल आपका दो सौ नंबर का पेपर रहेगा जो कि दो प्रश्न पत्रों में है, यानी कि पेपर एक ही पैटर्न, एक ही पेपर रहेगा लेकिन अलग अलग प्रश्न पत्र हो गए। सौ अंक का आपका हो गया ये सी सेट और सौ अंक का हो गया आप संबंधित विषय से संबंधित, ठीक है। तो और नीचे इसमें यहाँ पे दे रखा दे रखा है कि अभ्यर्थियों ने विभागों से संबंधित भर्ती नियमों के अधीन यथा वांछित किसी भी विषय में स्नातक उपाधि उत्तीर्ण की हो, यानी यहाँ पर पास या कंप्लीट डिग्री मांगी गई है। तो जो भी स्टूडेंट है जो अभी फाइनल ईयर में है या 2022 में भी वो फाइनल ईयर में रहेंगे, उनका अभी एग्जाम का रिजल्ट नहीं आ पाएगा उस टाइम तक, तो वो इन पोस्टों के लिए एलिजिबल नहीं रह पाएंगे। हाँ, अगर हो सकता है एग्जाम डेट आगे शिफ्ट हो जाए, आगे चेंज हो जाए, तब तक आप, आप अगर कंप्लीट कर लोगे डिग्री को तो फिर आप एलिजिबल होगे अगर उस टाइम तक फॉर्म भराएंगे तो। ये ये थी जानकारी और ये मुझे आप लोगों के साथ साझा करना था। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं वीडियो को रोककर। क्वेश्चन पैटर्न का भी आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एलिजिबिलिटी का भी आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो बहुत दिनों से बहुत सारे स्टूडेंट की क्वेरी थी, वीडियो थोड़ा लेट से आ पाया, उसके लिए मैं आप सभी लोगों से माफ़ी चाहूँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक करें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप अभी तक Agrarian BHU चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर Agriculture जॉब्स और Agriculture से जुड़ा हुआ अपडेट समय समय पर मिलता है। वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।